हाँ जी, क्या हाल है सबके। मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel learn with Sumit में। जैसे ही एनडीए 1 2021 का रिजल्ट आया, वैसे बच्चों के दिमाग में एक क्वेश्चन आने लग गया, सर हमें ना सेफ स्कोर बता दो जिससे हम ये कंफर्म हो जाए कि भाई साहब एनडीए में अगर हमारा एसएसबी क्लियर होता है तो मेरिट में 101% आ ही जाएंगे। देखो, इस बात को आप दिमाग में रखो कि जो Written Exam है उसमें 8000 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, उस 8000 में से 400 ही फाइनली जा रहे हैं। अच्छा, और रिकमेंड लगभग 500 550 के आसपास होंगे उन 400 सीट्स के लिए, लेकिन उन 500 में से जो मेडिकल फिट होगा और सब कुछ 400 ही बंदे फाइनली रिकमेंड होंगे। बहुत बच्चे ऐसे भी होते हैं जो रिकमेंड भी है, मेडिकल फिट भी है और फिर भी वो नहीं जा पाते अकेडमी, बिकॉज वो मेरिट आउट हो जाते हैं। आपने मेरिट आउट वर्ड सुना होगा बहुत ज्यादा। दूसरी पर हम बात करने वाले कितना सेफ स्कोर हो कि मेरिट आउट आप ना हो। देखो, वैसे तो जब तक एसएसबी में आपका मार्क्स नहीं आ जाते तब तक कुछ खास फर्क मतलब आप डिसाइड नहीं कर सकते, because the reason is SSB के मार्क्स भी तो उसमें इंक्लूड होते हैं। लेकिन देखा क्या गया है, एसएसबी में ऑन एन एवरेज सबके लगभग बराबर मार्क्स आते हैं। मतलब आप मान के चलो कि आप एवरेज परफॉर्म कर रहे हो एसएसबी में, रिकमेंड जो रिकमेंड हो गए उनकी बात कर रहा हूं, जो रिकमेंड नहीं हुए तो फिर वैसे रेस से बाहर हो गए, जो रिकमेंड हो गया आपका एवरेज स्कोर है। तो मुझे लगता है कि इस बार के पेपर के हिसाब से अगर आपका 380 प्लस स्कोर है तो जी आपके देर आर फुल चांसेस कि आप एनडीए में मेरिट में आ जाओगे। क्या सर हर बार ये 380 प्लस स्कोर ही चाहिए होगा? देखो, ये तो वेरी करेगा पेपर की डिफिकल्टी लेवल पे। अगर पेपर इजी आया तो ये बढ़ जाएगा, पेपर डिफिकल्ट आए तो कम हो जाएगा। ये मैं स्कोर इस बार का बता रहा हूं क्योंकि इस बार की जो कट ऑफ है वही 350 के आसपास रही है, 350-60 के आसपास, इनके बीच में कहीं रही है कट ऑफ, राइट है। तो इससे मोटा मोटा 30 नंबर ऊपर अगर है एंड कंडीशन अप्लाई कि आप एवरेज स्कोर कर रहे हैं इन एसएसबी, तो मुझे लगता है आपको ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है एनडीए मेरिट से रिलेटेड। किसी के 400 प्लस है तो उसको तो टेंशन ही नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी किसी भी तरीके से। अगर किसी के 400 प्लस मार्क्स है तो एनडीए मेरिट हो जाएगा, अगर वो एनडीए, अगर वो एसएसबी में रिकमेंड हो गया तो। लेकिन इस सारे प्रोसेस में सर जिसके मार्क्स 380 से कम, 360 80 के बीच में आए हैं, 50-80 के बीच में आए हैं, वो क्या करे? क्या वो एसएसबी की तैयारी ना करे? क्या उसको मतलब क्या उसके चांसेस निल हो गए हैं? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये मैंने जो आपको बताया, this is like a general trend.
ये एक जर्नल ट्रेंड मैंने बताया है। अगर आपके मार्क्स 360 भी है सपोज करो और आपका नाम, आपका एनडीए रिटर्न क्लियर है, अगर आप एसएसबी में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं तो हो सकता है ये 20-30 नंबर वाला एज आप वहां पे ले लें, you perform exceptionally well in SSB या अच्छा एक्सेप्शनली वेल नहीं, कम से कम वेल इन एसएसबी। मेरी बात समझ रहे हैं? तो डोंट बी डीमोटिवेटेड। जो तीन सौ पचास से 380 के ग्रुप वाले बच्चे हैं, ये मत सोचो कि अपना तो होना ही नहीं, नहीं मेरा इस वीडियो का मोटिव किसी को भी डीमोटिवेट करने का नहीं था। मेरा मोटिव था अल्टीमेटली आपको एक आइडिया मिल जाए कि एग्जैक्ट सिनेरियो रहता किस तरीके से है, वो मेरा मोटिव था। तो 350 से 380 वाले बच्चे हैं, उनके भी चांसेस पूरे हैं। आप एसएसबी की तैयारी और ज्यादा बेहतरीन तरीके से करें, राइट। एसएसबी की तैयारी बेहतरीन करोगे फिर कोई टेंशन आपको नहीं। ये मैंने एक वो बताया कि एवरेज रहेगा तो ये सिनेरियो रहेगा, भी सीधी सीधी बात ये है, एवरेज का सिनेरियो मैंने आपको बताया, ठीक है। आप जब इसके बाद जो तीसरा प्रोसेस आता है दैट कम्स मेडिकल। मेडिकल में भी बहुत बच्चे रिजेक्ट हो जाते हैं, इसलिए जिसकी रैंक 400 प्लस आ रही है उसके भी चांसेस पूरे हैं कि वो अकेडमी जाएगा, बिकॉज बहुत बच्चे मेडिकल आउट हो जाते हैं। Are you getting it? तो जो आपने भी रिजल्ट देखा, फाइनल रैंकिंग्स देखी, आपने देखा सर साढ़े चार सौ वाला बच्चा भी मतलब खुश है कि उसका नंबर आ जाएगा। क्यों है खुश? तो बहुत बच्चे मेडिकल आउट होता है। तो ये सारा पूरा प्रोसेस है, तीन स्टेप का एसएसबी है, मतलब तीन स्टेप का पूरा एनडीए का प्रोसेस है। First is written, then SSB, then medicals, ठीक है। जब वो तीनों आपके थ्रू आउट द क्लियर हो गए हैं तभी आप माने कि आपके अकेडमी जाने के रास्ते खुले हुए हैं। तीनों स्टेप्स अपने आप में ही मतलब बहुत ही कठिन स्टेप्स हैं, not that easy to perform. मतलब मेडिकल्स में आपके हाथ से बहुत कुछ नहीं है, एसएसबी एक अपने आप में डिफिकल्ट जर्नी है, और रिटर्न तो आपको पता ही है 5 लाख बच्चों में से 8,000 बच्चों में आपको आना है, ठीक है। तो हर स्टेज पे don't lose your confidence, just keep it up. जो आप बेस्ट दे सकते हैं वो बेस्ट से बेस्ट देते रहें, उसमें कोई कंजूसी आप ना करें। मतलब बाकी मेरा भरोसा है कि किसी भी तरीके से आपको लाइफ धोखा नहीं देगी। आप ये मत सोचना मेरी किस्मत खराब है, ये सब चीज़ ना, जस्ट डू योर बेस्ट. जो किस्मत का काम हो किस्मत को करने दो, जो आपका काम हो आप करो, राइट। रिटर्न के लिए आपको पता ही है चीज़ें चलती हैं। मैं इस क्लास में स्पेसिफिकली मैं, मैं स्ट्रेस करना चाहूँगा कि बहुत बच्चों को ये भी नहीं पता है कि अनअकैडमी पे फ्री में बहुत कंटेंट मिलता है। हर एजुकेटर को अनअकैडमी पे फ्री में क्लासेस लेनी होती ही होती है, लेकिन बच्चों को पता ही नहीं है उस बारे में। आप किसी भी एजुकेटर का नाम सर्च करेंगे, सपोज करो आप मेरा नाम सर्च कर रहे हैं, ठीक है, आप मेरा नाम सर्च कर रहे हैं तो आप देखोगे, ये मैं आज क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज मेरी क्लास में आज एक लड़की ने बताया, उसने सारा इन्हीं क्लासेस से मेरा पढ़ रखा था। हर एजुकेटर के बच्चे वहाँ पे नीचे स्पेशल क्लासेस होती हैं, ठीक है। These special classes are absolutely free classes, ठीक है। ये देखो जितने भी इसमें टेस्ट भी होते हैं, बोर्ड टीचर इसमें पढ़ाते हैं, बोर्ड टीचर एमसीक्यू लेते हैं। अगर आप पूरी मेरी स्पेशल क्लास की लिस्ट देखोगे तो आपको ना जाने कितनी क्लासेस मिल जाएंगी, हो सकता है हजार क्लासेस ही मिल जाए, ठीक है। आप और सबके ऊपर टाइटल लिखे होते हैं, आपका आइडिया पूरा होता है, और ऐसे हर एजुकेटर की होती है, ठीक है। जो बच्चा अफोर्ड कर सकता है उसको अनअकैडमी प्लस ले लेना चाहिए, एल डब्ल्यू एस टेन कोड लगा के। उसका फायदा ये होता है कि एक जगह पे स्ट्रक्चर्ड चीजें मिल जाती है। L W S ten, these are absolutely free and you can scan. आप देख सकते हैं स्पेशल क्लासेस में कैसे अगर एजुकेटर फॉलो करोगे तो उसका नोटिफिकेशन वैसे भी आपके पास ऊपर मतलब आपके पास आ ही जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों का फायदा उठाओ, ठीक है। ये सब आप ही के लिए हम मेहनत कर रहे हैं, डू योर बेस्ट, ठीक है। आप फायदा उठाएं इन चीज़ों का। प्लस लेना है प्लस से पढ़ो, स्पेशल क्लासेस से पढ़ना है स्पेशल क्लासेस से पढ़ो, लेकिन पढ़ो, ठीक है। आई होप कि मैंने आपकी डाउट्स क्लियर करी हो। तो बस फिर पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे।
मेडिकल।
जय हिंद, जय भारत। मेडिकल में भी बहुत बच्चे।